नमस्कार दोस्तों दोस्तों हर एक सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए आप मुझे Unacademy learning app पर फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर आपको हर एक सरकारी नौकरी की अच्छे से प्रेपरेशन करवाई जा रही है। उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाकर आपको Unacademy learning app को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Unacademy का लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर ओके करके आप मुझे फॉलो कर पाएंगे।
सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गवर्नमेंट जॉब चैनल को, दबाइए बेल बटन हर लेटेस्ट सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले लेने के लिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो पंजाब का एग्ज़ाम होगा, Punjab state teacher eligibility test होगा, यानी कि pstet का, उसका न्यू नोटिस आ चुका है। पहले जैसे उन्होंने बोला था दिसंबर के सेकेंड वीक में स्टार्ट हो जाएंगे, बट अब डेट चेंज हुई है, उन्नीस नवंबर को नया नोटिस आया। सारे डिटेल्स में बात करेंगे। पहली बार चैनल पर विजिट करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन ज़रूर दबाइएगा, इससे आपको फ्री में notification आ जाएगा जब भी मैं कोई सरकारी या प्राइवेट नौकरी की जानकारी डालूंगी। चलिए बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट की। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डेट्स है, देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हो जाएंगी वो थर्ड वीक जो दिसंबर का है तब होंगी, और आप अपनी फ़ीस डिपॉजिट कर पाएंगे फोर्थ वीक ऑफ दिसंबर 2018। और जो pstet का मॉर्निंग का एग्ज़ाम रहेगा और pstet का जो सेकंड रहेगा वो इवनिंग में रहेगा, जो कि फरवरी 2019 में कंडक्ट होगा। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं, जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ तक प्राइमरी स्टेज में, मतलब उनके लिए जो क्वालिफिकेशन है आप सबको पता ही है, जैसे जिन्होंने एलिमेंट्री टेस्ट यानी ईटीटी की होगी या फिर बीएड की होगी। तो मैं आपको बता ही देती हूँ, अगर आपने प्लस टू की हुई है विद 50% मार्क्स के साथ, और उसके साथ आपके पास अगर डिग्री है चार साल की इन इन एलिमेंट्री एजुकेशन में, या फिर दो साल का डिप्लोमा है एलिमेंट्री एजुकेशन में, then आप एलिजिबल हैं जो जो प्राइमरी स्टेज का एग्ज़ाम है उसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। और उसके बाद जो सेकंड है क्लास सिक्स टू सिक्स से लेकर क्लास एट तक अगर आप अप्लाई कर रहे हैं एलिमेंट्री स्टेज के लिए, तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन रहती है, अगर आप ग्रेजुएशन आपने की हुई है या इसकी इक्वल आपके पास क्वालिफिकेशन है तब आप एलिजिबल रहते हैं। तो इसमें जो रहता है कि एक साल की अगर आपने बीएड की हुई है या फिर अगर फाइनल ईयर ऑफ डिप्लोमा और फोर ईयर की डिग्री है आपके पास एलिमेंट्री एजुकेशन में, फोर ईयर की डिग्री, तो आप एलिमेंट्री स्टेज के लिए एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम डिटेल्स में बात करेंगे जो आपका पेपर कंडक्ट होगा वो कैसे होगा। तो मैं आपको बता देती हूँ, जो पेपर आपके दो, जैसे मैंने आपको बताया, एक pstet 1 होगा और एक 2 होगा। तो जो फर्स्ट वाला होगा क्लास वन टू फाइव के लिए होगा और क्लास सिक्स टू एट के लिए रहेगा सेकंड वाला, यानी कि इवनिंग में रहेगा, राइट। तो उसके बाद जो ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम है वो मैं आपको बता देती हूँ डिटेल्स में।
डेढ़ घंटे का रहेगा। यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है टेट का जो एग्ज़ाम है वन टू फिफ्थ तक जो है एम सी क्यूज़ रहेंगे। क्लास जो पेपर वन का है, क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ तक एम सी क्यू रहेंगे वन फिफ्टी, राइट। तो चाइल्ड डेवलपमेंट का thirty M C Q thirty marks के, लैंग्वेज वन का thirty M C Q thirty marks के, लैंग्वेज टू का thirty M C Q thirty marks के और मैथ का भी सेम रहेगा। और उसके बाद इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का भी आप देख सकते हैं मेंशन किया thirty M C Q thirty marks के यहाँ पे रहेंगे और आ, मतलब one fifty M C Q one fifty marks के रहेंगे यहाँ पे, जैसे कि इन्होंने बताया भी है। और मैं आपको बता देती हूँ इसमें पास कैंडिडेट क्या रहेंगे, मतलब जो अगर जनरल कैटेगरी से आप हैं तो आपको नाइन्टी मार्क्स लेने हैं वन फिफ्टी में से, यानी कि सिक्सटी परसेंट। और अगर आप S C S T other caste से हैं तो आपको 82 मार्क्स लेने हैं 150 में से, यानी कि 55 परसेंट। सो उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी तैयारी रखिएगा। एप्लीकेशन की फ़ीस जो है यहाँ पे इन्होंने बताई हुई है, जनरल ओबीसी के लिए सिक्स हंड्रेड रहेगी, एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये हैं और एक्स सर्विस मैन को यहाँ पे कुछ भी पे नहीं करना है। और लेकिन ये ईच सब्जेक्ट की है, अगर आप पेपर वन टू के लिए भी दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो आपके अगर सिक्स हंड्रेड है तो पर सब पर पेपर के लिए पेपर वन और टू के लिए आपके बारह सौ रुपये बनते हैं। अगर पर एग्ज़ाम के लिए दे रहे हैं छः सौ। ऐसे ही एस सी एस टी के लिए अगर आप एक एग्ज़ाम के लिए दे रहे हैं तीन सौ, अगर दो एग्ज़ाम के लिए दे रहे हैं तो यहाँ पे छः सौ रुपये रहेंगे आपके, ठीक है। उसके बाद जो आपकी फ़ीस है वो मैंने आपको बताई दिया, डेबिट क्रेडिट कार्ड से आप कर पाएंगे। और ऑफिशियल साइट है ये W W W dot education recruitment board dot com, यहाँ पे आपने अप्लाई करना शुरू कर देना है। और यहाँ पे इन्होंने इंस्ट्रक्शंस बताई, आप पढ़ लेना। कुछ आपको हेल्प चाहिए, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, नोट कर लीजिए यहीं से, यहाँ पे कॉल करके आप पूछ सकते हैं। और थर्ड वीक दिसंबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगी, मैं आपको उसी टाइम बता भी दूंगी। और लास्ट डेट भी जब आएंगी मैं आपको बता दूंगी कि लास्ट डेट क्या रहेगी। सो उसी के अकॉर्डिंगली आप अपनी तैयारी रखिएगा। और एग्ज़ाम आपको पता ही है फरवरी दो हज़ार उन्नीस में कंडक्ट होगा। बाकी आपको कोई हेल्प चाहिए, कोई क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।